बिहार के मसीहा, किसानों के मसीहा। नमस्कार, मैं Rabish Kumar. बिहार के बारे में बात करेंगे, मगर उससे पहले जिसने मेरी नौकरी छीन ली अडानी के बारे में बात करेंगे। एंडरसन को ढूंढने मैं आया हूं। एंडरसन, एंडरसन कहां हो जी? एंडरसन नहीं मिल रहा है, लगता है एंडरसन भी कहीं चला गया है। शुरू कीजिए आप, बोलिए कि कहाँ?
अरे कहाँ एंडरसन के चक्कर में पड़े हो? अरे हमारे पास तो बहुत सारे और भी लेफ्टिस्ट हैं, इधर आ जाओ ना Jaipur Dialogues पे।
अरे Jaipur Dialogues के Sanjay Dixit जी हैं, आज आप मिल गए हमको।
आज आ,
आज आपके हिंदू राष्ट्र की परिकल्पना को चकनाचूर कर देंगे।
कैसे करेंगे रबीश बाबू, आपके तो नाम ही रबीश है।
<laughs> बात तो आप सही बोले, दुख बहुत है मित्रों, दुख बहुत है। नरेंद्र मोदी जी जो Sanjay Dixit जी चाहते थे वही कर रहे हैं। आखिर ऐसा क्यों? इंडिया का नाम भारत बदल दिया। आप बताइए, आपको दुख नहीं होता इस प्रकार से जो संविधान को बदला जा रहा है, डेमोक्रेसी की मूल भावना को जो बदला जा रहा है?
आप हिंदी पढ़ते हैं कि अंग्रेजी?
अर्नब गोस्वामी से जब से मेरी यारी हुई थी, उसने मुझे कहा था मैं तुमको अंग्रेजी के ट्यूशन क्लास दूंगा, लेकिन वो रिपब्लिक भारत बना गया और मुझे नौकरी से वहां भी जगह नहीं, वहां भी नौकरी नहीं मिली है। यूट्यूब चला रहे हैं।
वो संविधान का हिंदी संस्करण पढ़े हैं क्या?
पढ़े थे मगर जब से चीनी फंडिंग मिल रही है भूल गए हैं।
उसमें क्या लिखा है, उसका सेक्शन ए क्या कहता है, मैं आपको पढ़ के सुना दूं।
सुनाइए।
भारत अर्थात इंडिया,
भारत अर्थात इंडिया, लेकिन आप ये बताइए सोनिया अर्थात इंडिया क्यों नहीं है?
क्योंकि सोनिया एंटोनिया थी।
<laughs> देखिए संजय जी, यही मेरा
सोनिया अर्थात एंटोनिया, एंटोनिया अर्थात सोनिया,
संजय जी,
आईएनसी अर्थात इटालियन नेशनलिस्ट कांग्रेस।
अब आप ये चाहते हैं कि भारत का नाम बदला तो आप चाहते हैं कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का भी नाम बदलना पड़ेगा। राजनीतिक पार्टियां तो बर्बाद हो जाएंगी।
हम, हम आपको समझाए इतना संविधान और आपको ये बताए कि संविधान में लिखा है भारत अर्थात इंडिया,
इस देश का मुसलमान संविधान से नहीं शरीयत से चलेगा।
तो भाई अगर शरीयत से चलेगा तो हिंदुस्तान कहना पड़ेगा, वो तो और भी बुरा हो जाएगा।
नहीं,
कहे से आप शरीयत नहीं पढ़े हैं लगता ठीक से, लेकिन हम पढ़े हैं। आप जरा देखिए उठा के, फतावा आलमगीरी पढ़े हैं क्या?
नहीं पढ़ा तो नहीं है, मैंने सुना है कि आपने ट्रांसलेशन किया है।
लेकिन हाँ, हमारा हिंदी ट्रांसलेशन पढ़िए तो हिंदुस्तान कहता है, तो फिर तो उसमें हिंदू का नाम आ जाएगा, भारत भी नहीं रहेगा। तो अब आप बताइए, आपको भारत और हिंदुस्तान में से कौन सा पसंद है? कोई यही दो ऑप्शन है आपके पास। इंडिया वाला तो गया,
इंडिया का ऑप्शन जिसे पसंद ना हो वो Sanjay Dixit को सुने, और जो इंडिया के बारे में जानना चाहता है वो Abhishek Tiwary को सुने।
अरे अभी तो आपके ऊपर और वज्रपात होने वाला है, आपको पता नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, क्या हुआ?
अरे वो जो हमारी जो नई पार्लियामेंट बनी है ना, नया संसद भवन, उसका उद्घाटन गणेश चतुर्थी के दिन होगा। उसका उद्घाटन नहीं होगा, उसका श्री गणेश होगा। अब आप क्या करेंगे? अब आप ऐसा कीजिए कि आप गणेश जी की प्रार्थना करिए कि वो अपनी सूंड में आपको लपेट कर किसी ऐसी जगह पहुंचा दें जहां आप सुरक्षित हो जाएं, क्योंकि यहाँ मुझे तो नहीं लगता कि अब आप सुरक्षित रह पाएंगे, क्योंकि चारों तरफ से आपकी कुंठाओं का दावानल आपको ऐसा घेरेगा कि आप उसमें जलकर भस्म हो जाएंगे।
संजय जी, अगर यही आपका नया भारत है तो मैं इस नए भारत को अस्वीकार करता हूं और मैं Jaipur Dialogue से भी जा रहा हूं। हमको हमको जाने दीजिए यहां से।
नहीं नहीं, काहे को जा रहे हैं?
नहीं नहीं नहीं, जा रहे हैं, जा रहे हैं, ए, ए, एंडर, एंडरसन को ढूंढने जा रहे हैं।
अरे रुकिए रुकिए रुकिए, अरे हम पकड़ लेंगे आपको, कहाँ जा रहे हैं?
एंडरसन कहां गया?